सब्सक्राइब बात करने जा रहे हैं है स्प्रे के बारे में जी हाँ आप सबी लोगों के क्विश्चन होते हैं कि सर बेस्ट स्प्रे कौन सा है है स्टाइलिंग के लिए सो मैंने सब्सक्राइब एक चोटा सा रेफरेंस एक चोटी सी वीडियो बनाई जाए आप सबी लोगों के लिए तो आज हम उसी के लिए बात करने जा रहे हैं करते हैं आपके हिसाब से तो आपके हिसाब से जो आपके बजट के हिसाब से बैठता है आपके मार्केट के हिसाब से बैठता है वह आप बाई कर सकते हो अपने मार्केट से बाकी फिर भी हम थोड़ा सा बात करें तो ज्यादा तर यूज होते हैं जो ज्यादा तर आपको best result देंगे तो चरी दोसों start करते हैं तो चरी दोसों देखते हैं कौन सा best hold spray है या कौन सा best spray है for hair styling के लिए उसके लिए बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि hair styling के लिए हम कितने तरह के hair spray यूज़ करते हैं हम करते हैं तीन तरह के hold spray या तीन तरह के spray आप यूज़ करते हो नॉमली पहला एक shine spray just for the shining के लिए ताकि आपकी styling में finishing and वो glam या shining look maintain रहे shining के लिए head डलना लगे shiny लगे दूसरा हम use करते है hold spray जो भी creation आप करते हूँ जो भी design आप बनाते हो उसको fix करने के लिए और third हम use करते हैं like wax spray अगर आपको जैसे की frizzy hair है आपने blow dry किया preparation बहुत अच्छा किया लेकिन तब भी in making time पे आपको चोटे-चोटे breakages hair जो है वो coverage में नहीं आ रहे हैं वो like अपने way में आपका long hair के साथ आप उसको connect नहीं कर पा रहे हो frizzy लग रहा है तो उनको बिठाने के लिए you can use wax spray also तो उससे काफी cleaner result आता है और वो long hair के साथ में उसको बहुत अच्छे से connect कर लेता है तो सबसे पहला spray जो आप यूज करते हो वो है आपका shining spray यह shining spray है और इसका जो hold है वो ना के बराबर होता है it will give you the like natural hold means एक number का हम इसका force factor बोलते है या hold factor बोलते है एक number means it's like a like जैसे sebum होता है natural oil होता है जैसे आप एक दिन wash करो और उसके 3-4 दिन बाद आप wash करते हो तो आपका natural scalp में जो sebum निकलता है oil निकलता है उसके जैसा इसका natural hold factor है और shine भी यह कुछ उस तरह के देता है तो इस लाइक natural hold factor वन यह आपका shine spray है जो कि आपको केवल shining देगा थोड़ा सा इसके अंदर stickness है तो यह हलका सा आपके जो fly hairs होते हैं उनको भी थोड़ा control में लेकर आता है तो this is the good shine spray for hair styling O6 plus one is koskoff का आएगा तो यह आपने use करना है shining के लिए it's very very good second हम बात करेंगे hold spray के बारे में so hold spray in a medium rain जो कि आपकी reasonable price में आएगा वो है आपका taft it's very very good hold spray actually in commercial market में आपने बहुत सारा देखा होगा यह कि बहुत सारे लोग इसको use करते हैं professional rain में भी इसको use करते हैं इसका effect बहुत अच्छा है ना यह ज्यादा watery है ना यह बहुत ज्यादा mist basis है but it's kind of medium rain में आपका medium kind of formula है बट काफी अच्छा result है long lasting भी और quick fixation भी यह देता है तो पांच नंबर का इसका hold factor होता है या force factor होता है अब पांच नंबर चार नंबर तीन इसके grip पकड़ने का hold करने का जो भी creation आप करोगे वह अगर इसमें लिखा है जैसे कि इसमें लिखा है 5 आप देख सकते हो इसमें लिखा है 5 पांच नंबर का मतलब है कि पांच नंबर का इसका force factor है grip है अब एक नंबर होता है natural दूसरा होता है दो नंबर होता है flexible तेन से आपका hard grip देना स्टार्ट करेगा उसको रोकना स्टार्ट करेगा चार थोड़ा strong और पांच थोड़ा आपका strong में आ जाता है तो this is a strong hold spray जो कि 5 नंबर का force factor है यह taft आपको देता है it's very very good बाकि मैं थोड़ा सा भ बना रहे हो deep line सा बना रहे हो और आप चाहती हो कि जो आपने creation किया वो जल्दी से fix हो जाए then you can use this tuft 6 as blue यह blue color में आता है it's 6 number force factor hold spray जो कि इस से थोड़ा ज्यादा strong है most of the cases में आप इसको जादा use करोगे but quick fixation के लिए this is also very very nice hold spray so इसका भी आप use कर सकते हो sometimes जब आप creation करोग deep lines quick fixation आपको चाहिए होगा so you need this one also you can use this one also so यह 2 spray आप use कर सकते हो taft 5 number और taft 6 number so दोनों काफी अच्छे hold spray हैं जो कि आप अपने styling में use करोगे shining spray so most of the cases में अगर आपका ज्यादा high budget नहीं है so आप इन 3 spray के लिए जा सकते हो it's very very good hair spray for hair styling अब हम थोड़ा professional range में चलते हैं में तोड़ी high range में चलते हैं जो कि most of the trainers ज्यादा use करते हैं और आपने बहुत time इसको use करते हुए देखा होगा सबको मैं भी काफी use करता हो it's P hold spray अब इसमें क्या difference है यह भी hold spray है यह भी fix करता है और यह भी आपका hold spray है यह भी fix करता है तो इसमें क्या change है actually इसमें क्या होता है आपका feel effect और इसका holding factor quick fix section इसके formulas होते हैं अब जब आप इसको use करोगे तो it's means यह लाखा फी lightweight है हम क्या कहते है it's not reshapable means आप इसको एक बार styling बनाओ तो आप इसको reshape नहीं कर सकते हो और इसे करोगे तो आप reshape कर सकते हो अब reshape and non reshapable में क्या difference है यह लगाया मेरे बालों पे तो यह क्या हो गया आपके बाल को sticky कर देगा means आप बनाओगे तो hair अपना nature खो देगा means उसमें थोड़ी सी stickness और heaviness आजाएगी तो इसमें थोड़ा सा आपको heaviness मिलेगा but this is also nice hold spray और इसमें क्या होते है cost क्यों बढ़ती है hold spray कि कि आप उसको formula एक तो बहुत lightweight होता है quick fix fixation आपको मिलेगा और उसके particle बहुत बारिक होते हैं जो कि आपको pee spray में मिलेंगे it's very very good hold spray quick fixation जल्दी से fix करेगा ज्यादा time नहीं लगाएगा dry होने में particle बारिक होते है application वे जब आप apply करते हो तो means उसका output कैसे दे रहा है आपको जब आप spray कर रहे है तो वो कैसे गिर रहा so आपको कैसा इसका application means जब spray आप कर रहे हो तो वो कैसे गिर रहा है for example अगर मैंने इसको किया so इसके particle काफी बारिक है आप देख सकते हो मैं भी आपको दिख रहा होगा तो so यह आप देख सकते हो यह बहुत बारिक है actually so जब आप बालों पे लगाते हो तो यह बहुत हलका ह नहीं आता है stickness नहीं आती है अगर आपका कोई front variation आपने बना यार क्लाइन चाहता है कि नहीं नहीं मुझे नहीं अच्छा लग रहा है आप इसको रिशेप कर दो दुबारा बना दो please change this front variation तो आप उसको remove करके आप दूसरा front variation आप बना सकते हो जो कि इससे possible है और उसमें क पर dry fix hold spray है यह quick fixation है lightweight है and reshapable है तो यह क्वालिटीज है कुछ जो की इन दोनों hold sprays से अलग है but this is this is also reasonable and good hold spray in the Indian market or other side में भी चलते हैं यह and other countries में भी चलते हैं यह तो यह काफी अच्छे hold spray है reasonable price में market में चलो आप तो maximum यह आपको 300-300 की range में मिल जाएंगे maximum depend करेगा आपकी city to city डेली में अलग prices है मुंबई में अलग prices है हर city में थोड़ी अलग-अलग prices है बट maximum 300 रुपे तक आपको high hopes हो यह मिल जाएगा बाकि आप latest price आप चेक कर सकते हो shine spray यह 1000 रुपे की range में आपको मिल जाएगा MRP में बाकि आप market में पता करोगे discount के according लिए आपको मिल जाएगा piece spray इसके rate फ्लक्चवेट होते हैं तो फ्लक्चवेट होते हैं मिंस यह आपको मिल जाएगा मान के चलो इसके rate ठीक है so यह piece spray भी आपको मिल जाएगा market में इसके rate actually fluctuate होते रहते हैं so इसका fluctuation means यह भी मिल जाएगा आपको 15 से से और 2000 की range में यह मिल जाएगा यह इसे उपर भी मिल सकता है depend करता है कि आपको कैसा slot मिल रहा है तो यह पता कर सकते हो अपने city के हिसाब से so यह spray थे जो आप use करोगे so एक बार again repeat कर रहा हूं कि कौन-कौन से spray first shine spray for the shining के लिए यह just आपको natural hold देगा ना के बराबर but this is for the shining second हमने बात करी black top so यह आपका hold spray है जो की काफी use होता है it's very very good hold spray but इसमें थोड़ा difference है ठीक है but यह आप use कर सकते हो price factor अच्छा है इसका जादा तर professional भी हम लोग भी इसको बहुत use करते हैं यह आपका reasonable price में है आप six number का holding factor taft six it's very very good hold spray quick fixation के लिए माने बात आपके पास pee नहीं है तो you can use this one also but formulas में changes है यह थोड़ा heavy है यह lightweight है so flexible and non sorry and receivable or non receivable का फ़रक है जब आप दूसरा styling change करते तो फ़रक लगेगा but this is also very very nice you can use this one also pee spray इसका quality बहुत अलग है यह थोड़ा costly भी पड़ेगा but इसका आप करते हो तो बहुत जल्दी आपको quick fixation देगा strong hold देगा lightweight है reshippable है आप styling को change कर सकते हो so this is the also very good hold spray so यह चार spray थे जोस्तों जो आपको चाहिए तो आप ऐसा kit बना सकते हो आपका hair styling के लिए बाकि आप अपनी नीर के हिसाब से अभी आपको एक hold, एक shine wax spray के regarding हमने एक वीडियो आपको आपको दिखा देता हूं this is the wax spray so wax spray है क्यों brand का यह आप यूज कर सकते हो just freeze contour के लिए इसके लिए हमने detailed video डाला है youtube पे आप वहां से भी देख सकते हो इसके detail हमने use करके भी बताया है आप लोगों को कि क्या difference है इसमें तो this is for the freeze control के लिए अब हम बात करते हैं जो अब थोड़ा सा practical भी देख लेते हैं कैसे कैसे आपने इसको use करना है ओके माना हमने यह पहला section लिया और इस पहले section में हम taft का use करेंगे तो हमने इसको कॉम करना है और normally हमने इसको पकड़ा अच्छे से पहले इसको कॉम करें आप कॉम करें सही ठीक है अब यहां से हमें इसको lift up करना है अब ही हमने कोई सा भी hold spray नहीं किया पहला हम black का use उठा लेते हैं, so मैं इसको spread करना हूँ, ऐसे उपर, इतना मुझे यह ऐसा fix चाहिए, so हम holding factor का just test कर रहे हैं, so हमने इसको कितने बार किया, देखो, one, two, and one, two, front से and back से इसको apply किया, भी four time, one, two, one, two, four time, just इसको clean करना है, हम इसको hold कर रहे है, ठीक है, अभी भी नहीं, एक बा नहीं रहेगा, again, one, two, one, two, front and back दोनों पर apply किया, और इसको आपने सुखाना भी है, blow कर रहे हैं, साथ-साथ इसको पहले fix कर रहे हैं, अभी इसमें थोड़ी tight grip आच चुकी है, बट अभी भी यह थोड़ा, मुझे और strong चाहिए, सो अभी हमने one, two, one, two, one, two, means eight time spray किया है, again, one, two, one, two, that's it, अभी काफी hard हो चुका है, और अभी यह stable रहेगा, so now, I am confident कि हाँ, यह रह जाएगा, अब इसको remaining part को, यह आपको ऐसे stand up चाहिए, इसको shape दें आप, यहाँ से हम इसको comb करेंगे, remaining part को आपको ऐसे आगे की तरफ, spread करें, जितना आपको fall चाहिए, that's looking nice, up and down, यह proper preparation करना है आपने, so हमने eight time hold spray का use किया, इसको यह पर थोड़ा सा दबा देंगे हम, और यहाँ से भी आपने हलका सा इसको उपर करना है, अभी हम black tough का use करेंगे, spray करना है, यह थोड़ा क्या है, देखो हम spray कर रहे हैं, बट इस सूखने में थोड़ा time ले रहे हैं, और हम इसको blow भी कर रहे हैं, तो थोड़ा सा इसको आपको blow करना पड़ेगा, सुखाना पड़ेगा, quick fix नहीं है, quick dry नहीं है, formula and थोड़ा सा watery kind of भी है, not that much watery, बट फिर भी थोड़ा सा watery है, इसको हम यहां hold कर लेते हैं, आप यहां पे steel clip लगा दो, यहां पे कुछ support के लिए होना चाहिए, mince puff अगर आपने बनाया होगा, दिनिया यहां पे stable रहेगा, अभी हम यूपिन लगा देते हैं, सो माना जस्ट, यह हम बना नहीं रहें, आप लोगों को शोग कर रहा हूं है, कि कैसे आप इसको जैसे, इसका holding factor कैसा है, सो हमने इतना है spray किया, 8 ताइम यहां और यहां भी हमने average 7 तो 8 ताइम यहां पे भी अप्लाई किया है, अब हम दूसरा section देख लेते हैं, और उसको हम करेंगे blue tuft से, इसको भी आप अच्छे से कॉम करेंगे, and now, we'll spread this section also, हलका सा इसको आपने उपर की तरफ spread करना है, section आपने पतले ही लेने हैं, तब ही आपका hold spray इसको fix भी करेगा, बहुत जादा heavy layer रखोगे तो उसको fix नहीं कर पाएगा, weight जादा हो जाएगा, अब हम blue tuft का use कर रहे हैं, now I'm using blue, one, one, two, one, two, four time, blow करना है, यह थोड़ा सा जादा, आपका hard है, that's it, एक बार और करते हैं, one, two, one, two, blow किया हमने, see, आप देख सकते हो, थोड़ा सा fast है यह, अब हम इसको turn कर रहे हैं, वो काफी देर में हमने, वो dry हुआ, यह भी हमने कितने बार किया, one, two, one, two, eight time, वो थोड़ा हमने, I think, जो third time किया था, और इसको भी आप उपर ले जाएंगे, ऐसे, spread करेंगे, remaining part को आगे की तरफ, और इसको भी मुझे, set is fix करना है, one, two, one, two, shape दे, इसको भी fix करें, remaining part को पीछी ले गए हम, so second layer देखो, यह थोड़ा जल्दी बना, because of एक number, यह ज़्यादा hold factor है, इसका, six number का, तो यह ने हमें जल्दी respond किया, इसको जल्दी fix किया, so यह आपको ज़्यादा जल्दी fixation देगा, और इसका थोड़ा texture भी अलग है, tuft वाले से, now हम use कर रहे हैं, pea spray, अब pea spray का भी थोड़ा सा feel, और result हमें देखना चाहिए, एक और section लिया हमने, so इसको आपने comb करना है, comb करना है पहले अच्छे से, it should be neat and clean from the root area, now इसको आप spread करेंगे यहाँ से, हलके हाँ से आपने spread करना है, yes, अब इसको आपने fix भी करना है, पतला रखे section, और इसको हम pea spray का use करेंगे, pea spray का use करना है इसमें, one two, one two, blow करेंगे, blow करना है और just shape देनी है, that's it, यह fix हो चुका है, फिर भी हम एक बार और कर लेते हैं, one two, one two, that's it, यह जल्दी fix भी हो गया है, और इसने shape भी ले ली है, उसको grip भी कर दिया है, see, थोड़ा fast work हो गया, quick fixation हो गया, lightweight भी है, remaining part को भी कॉम करेंगे हैं, उपर जाएंगे, और इसको भी हम आगे की तरफ spread कर रहे हैं, that's it, इसको भी spray करते हैं, one two, one two, बस, so now it's also fixed, next, see, यह third time, हमने, तीसरा spray हमने use किया, और इसको भी हमने होड कर दिया, so यह पहला था, यह second, यह third, so यह पहले black taft, blue taft, and this is pee hold spray, आपने देखा, यह बहुत जल्दी बना, quick fixation भी किया, इसने थोड़ा सा और, यह सबसे low में, यह सबसे देर में बना, means सबसे जल्दा time है इसने लिया, then इसने थोड़ा कम time लिया, और इसने सबसे ज्यादा कम time लिया, तो सबसे ज़्यादा quick fixation और जल्दी result देने वाला hold spray अपका P है, blue आपका थोड़ा 5 number से थोड़ा ज्यादा strong है, then इसने कम time लिया, then इसने सबसे ज्यादा time लिया, और पांस नम्मर बट इस इसे बना सकते हैं ब्लैक टाफ्ट से भी ब्लू टाफ्ट से भी और पी से भी फरक्या रहेगा थोड़ा समय जादा लगेगा और आपको फील थोड़ा अलग मिलेगा होचए थो आप लोगो को समझ में आया होगा स्प्रेमें बाकि डिफरेंस आपको जब आप यूज करोगे तो आपको फील होगा because कोई से भी product की knowledge है जब तक आप खुद use नहीं करोगे आपको उसका feel, उसका air flow, उसका application way, उसका feel of effect नहीं पता चलेगा तो पहले आप use करोगे दिन आपको उसका result पता चलेगा कि actually में इसमें difference क्या है वो आप feel के तरू जज़ कर पाएंगे तो फिर भी मैंने आपको कोशिश करी है कि जितना ज़्यादा मैं आपने आप से बता सकता था आप लोगों को कि क्या difference है तो टाफ पांच से भी आप बना सकते हो, छे से भी आप बना सकते हो, तो रहा time taking रहेगा, formula चेंज रहेगा, stickness, quick fixation, very fast quick fixation, hold spray के बारे में और बाकी य जो यह बाला है, wax spray, यह जब friszy hair है, जब आप clean classic styling बना रहे हो, neat and clean, puff clean करने के लिए, sideway पे, lines बनाने से पहले भी आप कर सकते हो, जब आपके पास friszy ball है, breakages ball जाता है, then you can, so okay दोस्तों, hope so आप लोगों को मालूम चल गया होगा कि कौन सा hold spray best है आपके लिए, which is the best hair spray for you, it depends on, बहुत सारे factor matter करेंगे, price factor भी matter करेगा, और वो easily available भी है, आपके market में या नहीं है, यह भी matter करेगा, but फिर भी आप एक बारी इनको use करके ज़रूर देखे, तो आपको पूरा experience मिल जाएगा, कि आपके लिए कौन सा best है, so उमीद है, आप लोगों को वीडियो पसंद आ जरूर प्रिश कर दिएगा, इससे के हमारे वीडियो की नाटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, और हाँ जिस्तों, शॉट वीडियो के लिए आप हमें इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, सुनीर कुमाह स्टैलिस के नाम से, पेज हमारा, वहाँ पे भी आप जोइन कर सकते हो, इचे दिवे नमबर पे आप कॉल कर सकते हैं, वासप मैसेज कर सकते हैं, तो आप लोगों को सारा डिटेल हम बीज देंगे, तो ओके दिस्तों, आज के लिए इतना ही मिलते हैं नई वीडियो में, कुछ नई स्टाइलिंग के साथ, कुछ न्यू इन्फो ऐसे बनाए रखेगा, तिल देन, बाई बाई, ठीक केर